अगर आपने इसका पहला एपिसोड अब तक नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए जानते हैं आगे की कहानी को बिना किसी देरी के। दोस्तों, इस anime की दुनिया का एक रिकैप कर लेते हैं। दस साल पहले दुनिया भर में कुछ पोर्टल्स यानी गेट खुलना शुरू हो गए, जिसके अंदर मैजिक बीस्ट या मॉन्स्टर्स होते थे। इसके साथ कुछ इंसानों में जादुई शक्ति भी जाग गई। इन लोगों को हंटर्स कहा जाता है और ये उस पोर्टल के अंदर जाकर उन मॉन्स्टर्स को मारते हैं। और JINWU दुनिया का सबसे कमजोर हंटर है। JINWU अपने साथी हंटर्स के साथ एक टेंपल जैसे डंजन में जाता है, जिसमें कई सारे स्टैच्यू रखे हुए थे। अचानक ही ये स्टैच्यू हिलना शुरू कर देते हैं और दो हंटर्स मारे जाते हैं। सब लोग ये देखकर बुरी तरह से डर गए थे। इनका कैप्टन इन्हें हिलने से मना करता है, वरना वो स्टैच्यू इन पे फिर से अटैक कर देगा। जूही ने डर के मारे अपने कान बंद किए हुए थे। कैप्टन JINWU का शुक्रिया करता है, क्योंकि उसने स्टैच्यू के हिलते ही सबको नीचे झुकने का बोल दिया था, वरना वो सभी लोग झुलस कर मारे जाते। तभी JINWU देखता है कि कैप्टन का एक हाथ कट चुका है और वो उस हाथ पर पट्टी बांधने लगता है ताकि ज्यादा खून ना बहे। वैसे तो जूही को अपनी हीलिंग पावर से कैप्टन का इलाज करना चाहिए था, लेकिन वो बहुत डरी हुई थी तो कैप्टन उसे कुछ नहीं कहते। इसीलिए बी रैंक की हीलर होने के बाद भी जूही को छोटी रैंक के मिशंस पर ही भेजा जाता है। कैप्टन खुद भी बी रैंक के मिशन पे जा चुका है और अपने अनुभव से वो बता सकता है कि उनके सामने जो मुसीबत है वो जरूर एस रैंक जितनी पावरफुल है। कैप्टन को अब पत्थर पर लिखे नियम याद आते हैं। पहला कि गॉड की पूजा करो, दूसरा कि गॉड की जय जयकार करो और तीसरा गॉड पर यकीन करो। जो भी लोग इन नियमों का पालन नहीं करेंगे वो यहाँ से जिंदा वापस नहीं जा सकते। JINWU समझ जाता है कि जो सबसे बड़ा स्टैच्यू है वो ही गॉड होगा। दूसरी तरफ हम एक लड़की सॉन्ग यी को देखते हैं, जिसने हाल ही में हंटर एसोसिएशन को ज्वाइन किया था और ये लड़की JINWU की सिस्टर जिन्हा की दोस्त है और दोनों एक ही स्कूल में पढ़ती हैं। सॉन्ग यी जिन्हा से पूछती है कि उसका भाई भी एक हंटर है ना, जिस पर जिन्हा बताती है कि हाँ, लेकिन वो सिर्फ ई रैंक का हंटर है और हमेशा घायल होकर वापस आता है। जो सुन सॉन्ग यी कहती है कि अगर वो उसकी जगह होती तो ऐसा कभी नहीं होता। इधर कैप्टन और JINWU सोच ही रहे थे कि उन्हें आगे क्या करना चाहिए, तभी इनमें से एक हंटर चिल्लाते हुए कहता है कि वो यहाँ नहीं मरने वाला। उसने हाल ही में एक बड़ी कंपनी ज्वाइन की है। उसे पूरा यकीन था कि अपनी फास्ट स्पीड से वो स्टैच्यू के अटैक करने के पहले ही यहाँ से निकल जाएगा। अब यह हंटर बिजली की तेजी से यहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन वो गॉड स्टैच्यू पलक झपकते ही उस हंटर को जला के राख कर देता है। ये देख सभी समझ जाते हैं कि ये स्टैच्यू चाहे तो उन्हें कभी भी मार सकता है, वो इन्हें चींटी की तरह मसल सकता है, लेकिन ऐसा है तो उसने अब तक सभी को मारा क्यों नहीं। इसके बाद JINWU को पत्थर पर लिखे नियमों की याद आती है और वो समझ जाता है कि वो नियम इस टेंपल के हैं। JINWU अब खड़ा होता है और उस गॉड स्टैच्यू के सामने सिर झुका लेता है, जिससे वो स्टैच्यू JINWU को नहीं मारता है। JINWU अब बाकी सबसे कहता है कि वो स्टैच्यू के सामने अपना सिर झुका लें। जब तक उनके सिर नीचे हैं, स्टैच्यू उन्हें नहीं मारेगा। और गॉड की पूजा करने वाले नियम का मतलब भी यही है। सभी लोग JINWU की बात मानकर सिर झुका लेते हैं। ये देख गॉड स्टैच्यू खुश होता है और स्माइल करने लगता है। ये देख सभी लोगों को लगता है कि अब उन्हें कुछ नहीं होगा और वो उठकर खड़े हो जाते हैं। लेकिन तभी गॉड स्टैच्यू भी अपने सिंहासन से उठकर खड़ा हो जाता है और इन लोगों को कुचलने के लिए उनकी तरफ बढ़ने लगता है। JINWU कहता है कि उन्हें दूसरा नियम भी पूरा करना होगा, यानी गॉड की जय जयकार करना। अब एक हंटर आगे आके बोलता है कि उसे पूजा करना आता है और वो वहीं बैठकर गॉड की पूजा करने लगता है, लेकिन ये सही वर्ड्स नहीं थे। तो गॉड स्टैच्यू उस हंटर को अपने पैरों तले कुचल देता है। इसके बाद वो एक लड़की को भी कुचल के मार देता है। सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगते हैं। पार्क यहाँ बिल्कुल मरना नहीं चाहता क्योंकि उसकी फैमिली घर पर उसका इंतजार कर रही थी। वो भागकर कोने में चला जाता है, लेकिन वहाँ खड़ा स्टैच्यू पार्क को बीच में से काट देता है। JINWU को समझ नहीं आता कि वो किस चीज की जय जयकार करे, क्योंकि ये गॉड तो एक शैतान के जैसा है, लेकिन वो हार नहीं मान सकता। वो आसपास कुछ क्लूज खोजने लगता है और नोटिस करता है कि कोने में जो स्टैचू खड़े हैं उन सब के हाथ में किसी न किसी तरह के हथियार हैं, लेकिन कुछ स्टैचू ऐसे थे जिनके हाथ में हथियार की जगह म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट थे। JINWU कहता है कि सभी इंस्ट्रूमेंट वाले स्टैचू के नीचे चलो। कैप्टन ऐसा ही करता है और क्योंकि उस स्टैचू के पास कोई हथियार नहीं है तो वो कैप्टन को नहीं मारती और म्यूजिक बजाने लगती है। किम भी ऐसा ही करता है जिससे वो सुरक्षित हो जाते हैं। JINWU जूही को लेकर ड्रम वाले स्टैच्यू के नीचे जाता है, लेकिन वो कोई रिएक्ट नहीं करता। मतलब एक स्टैच्यू के नीचे एक ही इंसान खड़ा हो सकता है। तो JINWU जूही को वहीं छोड़कर भागने लगता है। गॉड स्टैच्यू से बचने के चक्कर में JINWU गलत स्टैच्यू के नीचे जाके खड़ा हो जाता है, जो कि उसे बुरी तरह घायल कर देता है। फिर भी JINWU रेंगते हुए उस इंस्ट्रूमेंट वाले स्टैच्यू तक पहुंच ही जाता है और वो भी म्यूजिक बजाने लगता है। सबका म्यूजिक सुनने पर गॉड वापस अपने सिंहासन पे जाके बैठ जाता है। शायद गॉड की जय जयकार करने का मतलब यही था। जूही अब JINWU के पास आती है और देखती है कि उसकी एक टांग कट चुकी थी। वो अपनी हीलिंग पावर से JINWU का पैर ठीक करने की कोशिश करती है, लेकिन इससे उसके खुद के शरीर को नुकसान होने लगता है। मिस्टर किम इन सब का जिम्मेदार कैप्टन को बताता है क्योंकि वो ही उन्हें अंदर लेकर आया, जबकि इन्होंने वोट से फैसला किया था। फिर भी कैप्टन अपनी गलती मानकर जिम्मेदारी उठाने को तैयार था। ये सब लोग आपस में बहस कर रहे थे। तभी टेम्पल के बीच में एक प्लेटफॉर्म बन जाता है। JINWU पहचान लेता है कि ये एक ऑल्टर है, जिस पर गॉड को किसी ज़िंदा चीज़ की बलि दी जाती है। तीसरे नियम गॉड पर यकीन करो का मतलब यही है, यानी इनमें से किसी को बलि देनी होगी। किम अब कैप्टन के गले पर तलवार रख के उसे ही बलि देने को बोलता है और वैसे भी उसने ज़िम्मेदारी लेने को कहा था। कैप्टन किम की बात मानकर ऑल्टर की तरफ़ जाने लगता है। JINWU जानता था कि इसमें सिर्फ़ कैप्टन की गलती नहीं है, उन सबने यहाँ आने के लिए वोट किया था। अब जैसे ही कैप्टन ऑल्टर के पास जाता है तो वहाँ एक आग जलने लगती है। कैप्टन को समझ नहीं आता कि अब वो क्या करे। JINWU कहता है कि वो ऑल्टर को करीब से देखना चाहता है। दो हंटर JINWU को लेकर ऑल्टर के पास जाते हैं, जिससे वहाँ तीन जगह और आग जल जाती है। JINWU कैप्टन से पूछता है कि अगर वो यही इंतज़ार करे तो क्या कोई उन्हें बचाने आएगा, जिस पर कैप्टन बताता है कि इस पोर्टल को खुले सात दिन हो गए हैं, तो अब शायद ही कोई उन्हें रेस्क्यू करने आएगा। दोस्तों, सात दिनों के बाद ये पोर्टल्स पूरी तरह से खुल जाते हैं, जिसके बाद वो सभी मॉन्स्टर्स गेट से इंसानी दुनिया में आ सकते हैं। इसीलिए हंटर्स को सात दिन की टाइम लिमिट के अंदर डंजन बॉस को मार के पोर्टल्स को बंद करना होता है। तो अगर ये लोग यहाँ हारे तो ये गॉड स्टैच्यू भी इंसानी दुनिया में जा सकेगा। दूसरी तरफ़ JINWU की बहन संग हॉस्पिटल जाती है और अपनी मदर से ढेर सारी बातें करती है, पर उसकी मदर कोई जवाब नहीं देती क्योंकि वो कोमा में है। JINWU अब बाकी सबसे भी ऑल्टर के पास आने को कहता है और सभी के लिए एक एक आग जल जाती है। इनके पीछे फिर ब्लू कलर की आग भी जलती है और टेंपल का दरवाज़ा खुल जाता है। अब ब्लू वाली आग टाइम के साथ साथ धीरे धीरे बुझने लगती है और टेंपल के सभी गार्ड्स इन लोगों की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। JINWU नोटिस करता है कि वो जिस भी स्टैच्यू को देखता है वो हिलना बंद कर देता है। JINWU सबसे कहता है कि वो स्टैच्यू पर नज़र गड़ाए रखे, इससे वो अपनी जगह रुक जाएँगे। सभी लोग ऐसा ही करते हैं, लेकिन एक लड़की बहुत ज़्यादा डर गई थी। वो तेज़ी से उस दरवाजे की तरफ़ भागती है और यहाँ से सही सलामत निकल जाती है, लेकिन उसके जाते ही उसकी आग बुझ जाती है और दरवाज़ा थोड़ा सा बंद हो जाता है। JINWU को समझ नहीं आता कि ये दरवाज़ा कोई जाल है या सच में वो बाहर निकल सकते हैं। शायद इस नियम से गॉड के लिए उनकी वफादारी देखी जाती है। अब एक और हंटर JINWU को छोड़कर यहाँ से भाग निकलता है। अब यहाँ सिर्फ़ चार लोग ही बचे थे। JINWU इनसे हिलने को मना करता है। शायद ब्लू फ्लेम एक टाइमर की तरह है, जिसके पूरे बुझने के बाद हो सकता है कि इन सबको जाने दिया जाए। किम बोलता है कि इसका उल्टा भी तो हो सकता है कि टाइमर खत्म होते ही दरवाज़ा वापस बंद हो जाए। किम को नहीं लगा था कि JINWU के जैसा कमज़ोर हंटर उनके इतने काम आएगा। वो उसका शुक्रिया करता है, लेकिन उसकी भी फैमिली है और वो मरना नहीं चाहता। वो JINWU से माफ़ी माँगता है और इसके बाद किम भी यहाँ से भाग जाता है। अब सिर्फ़ तीन लोग ही बचे थे और JINWU रोने लगता है, लेकिन वो हार मानने को तैयार नहीं था। अब कैप्टन कहता है कि JINWU और जूही यहाँ से चले जाएँ, वो खुद यहाँ रुककर अपनी बलि देगा और उसे अपने से जवान लोगों को ज़रूर बचाना चाहिए। वो जूही से कहता है कि JINWU को लेकर यहाँ से चली जाए, लेकिन तभी जूही के पैर काम करना बंद कर देते हैं क्योंकि उसने अपनी पावर्स कुछ ज़्यादा ही इस्तेमाल कर ली थी। JINWU अब कैप्टन से कहता है कि वो जूही को लेकर यहाँ से चले जाएँ, JINWU का तो पैर कट चुका है तो वो वैसे भी चल नहीं पाएगा। जूही भी यहीं रुकने को बोलती है। JINWU अब जूही को अपना मैजिक जैम देते हुए कहता है कि साथ में डिनर करने का वादा तो वो पूरा नहीं कर पाया, लेकिन जूही इसे बेचकर अपने लिए कुछ खाने का खरीद सकती है। जब JINWU बाहर आएगा तो जूही से बाकी पैसे ले लेगा। अब कैप्टन तुरंत एक चॉप मार के जूही को बेहोश कर देता है और उसे लेकर यहाँ से निकल जाता है। अब सिर्फ़ JINWU ही बचा था, जो यहाँ मरने वाला था। उसके पास एक तलवार पड़ी थी, जिससे वो इन स्टैच्यू से लड़ने की कोशिश करता है, लेकिन इतने विशालकाय दानवों के सामने JINWU कुछ नहीं कर सकता। वो उसे तलवार से इधर उधर फेंकने लगते हैं। उसका एक हाथ भी कट जाता है। JINWU रोते हुए सोचता है कि वो भी स्ट्रांग बनना चाहता है, लेकिन नहीं बन सका। उसके बावजूद वो अब तक ज़िंदा बचा है। सभी लोग दोगले होते हैं और सिर्फ़ अपने बारे में सोचते हैं। JINWU की भी फैमिली है, जो उसका इंतज़ार कर रही है, पर सिर्फ़ वो ही यहाँ मरने वाला है। अब JINWU को ऑल्टर पे ले जाया जाता है। उसके शरीर में बिल्कुल जान नहीं बची थी। स्टैच्यू JINWU को खत्म करने के लिए तलवार उठाता है और JINWU सोचता है कि वो मरना नहीं चाहता, काश उसे एक और चांस मिलता। इसके साथ ही ब्लू फ्लेम भी बुझ जाती है और अचानक ही हमें एक नोटिफिकेशन स्क्रीन दिखने लगती है, जिस पर लिखा था कि आप प्लेयर बनने के लिए क्वालिफाई हो गए हैं। आपका दिल 0.2 सेकंड में धड़कना बंद कर देगा। अगर आप ऐसा नहीं चाहते तो प्लेयर बनने के लिए हाँ करें। इसके बाद यस वाली बटन क्लिक हो जाती है।